हेलो नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का cop-pravesh यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम Reasoning Analogy के प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं। चलिए देखते हैं, पहला प्रश्न दिया है हमें, क्या दिया है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित है। तो क्या है, ओम मीटर का जो संबंध प्रतिरोध के साथ में है वही जाइमोमीटर का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। चलिए बताइए कौन सा आंसर राइट होने वाला है। यहाँ पर क्या लॉजिक लगा है, ओम मीटर प्रतिरोध जो है, प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, ओम मीटर होता है। प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम मीटर। तो अब हमें ऑप्शन में देखना है किसका मात्रक जो है वो जाइमोमीटर होता है। तो किण्वन जो है, किण्वन का मात्रक जो होता है वो जाइमोमीटर होता है, इसे फर्मेंटेशन भी कहते हैं, किण्वन को कहते हैं फर्मेंटेशन। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर दो है हमारा, चलिए बताइए क्या राइट आंसर होने वाला है हमारा। देखो, गुड़हल का जो संबंध फूल से है वैसे पेंगु, पेंगुइन का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। गुड़हल जो है वो एक प्रकार का फूल होता है, ठीक, गुड़हल जो है वो एक प्रकार का फूल होता है। वैसे पेंगुइन जो है एक प्रकार का पक्षी होता है, पक्षी होता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। प्रश्न नंबर तीन है हमारा, चलिए बताइए राइट एंड राइट आंसर कौन सा होने वाला है। मंगलवार का जो संबंध शनिवार के साथ में है वही मई का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में हुआ। क्या लॉजिक लगा देखते हैं। मंगलवार से हम मंगलवार, मंगल यहाँ लिखा, शनिवार पे जाना है तो मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, ठीक, उसके बाद में आएगा शनि। मंगलवार में कितने दिन जोड़ेंगे तब हम शनिवार पे पहुंचेंगे, एक दो तीन चार। मंगलवार में प्लस चार जोड़ेंगे तो पहुंच जाएंगे हम कहाँ पर, शनिवार से। ठीक इसी प्रकार मई में चार महीने जोड़ेंगे, मई क्या होता है, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर। तो मई में चार जोड़ेंगे तो कहाँ पहुंच जाएंगे हम, एक दो तीन चार, सितंबर पे। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम। प्रश्न नंबर चार है हमारा, चलिए बताइए क्या राइट आंसर होगा हमारा। चलिए तो देखते हैं क्या है, मानव शरीर का जो संबंध दवाएं के साथ में है पौधे का वही प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। ठीक, तो क्या है, दवाओं का उपयोग जो है वो मानव शरीर के उपचार के लिए किया जाता है। ठीक, दवाओं का उपयोग मानव शरीर के उपचार के लिए किया जाता है। ठीक उसी प्रकार पौधे के उपचार के लिए किस चीज का उपयोग किया जाता है, तो पौधे के उपचार के लिए जो है वो कीटनाशक, कीटनाशक जो है वो पौधे के उपचार के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। तो ये हमारा option number D right answer हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए प्रश्न नंबर पांच देखते हैं, बताइए जल्दी से क्या आंसर होने वाला है हमारा राइट।
चलिए तो क्या है, आलू का जो संबंध तना के साथ में, वही चना का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। ठीक, क्या है, आलू जो है एक प्रकार का तना होता है, आलू जो है वो एक प्रकार का तना होता है। ठीक, और चना जो है वो एक प्रकार का क्या होता है, दाल, जड़, फूल नहीं, बीज होता है। चना जो है एक प्रकार का बीज होता है और आलू जो है एक प्रकार का तना होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए प्रश्न नंबर छह है हमारा, सॉल्व करने की कोशिश करें। बहादुर का जो संबंध साहसी के साथ में, बेवकूफ का वही प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। बहादुर और साहसी जो हैं दोनों समानार्थी है। बहादुर भी साहसी होता है और साहसी बहादुर, यानी कि दोनों का सेम अर्थ है। तो वैसे ही बेवकूफ का कौन सा होगा, तो उन्मादी। उन्मादी जो है बेवकूफ का समानार्थी होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए प्रश्न नंबर सात देखते हैं हम। चलिए बताइए राइट आंसर कौन सा होने वाला है। चलिए तो देखते हैं क्या लॉजिक लगा यहाँ पे। रुबेला और विषाणु का जो संबंध है वही मलेरिया का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। ठीक, तो रुबेला जो है, रुबेला एक प्रकार से विषाणु से होने वाली बीमारी है। रुबेला जो है रोग, ये विषाणु से होने वाली बीमारी है। उसी प्रकार से मलेरिया जो है वो परजीवी, परजीवी यानी मच्छर के काटने से होने वाला रोग कौन सा है, मलेरिया। मच्छर जो है वो परजीवी होता है, तो परजीवी के कारण होने वाला रोग कौन सा है, मलेरिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर आठ है हमारा। चलिए सॉल्व करने की कोशिश करो, राइट आंसर क्या होने वाला है। छुपाना, प्रकट करना, विस्तार करना, और यहाँ बताना है कौन सा आने वाला है। तो जिस प्रकार से छुपाना और प्रकट करना एक दूसरे के जो है विपरीत है, विलोम है। छुपाना मतलब छिपा लेना, प्रकट करना मतलब उजागर कर देना। उसी प्रकार विस्तार करना मतलब बड़ा करना, विस्तार का छोड़, विस्तार का विलोम क्या हुआ, छोटा करना मतलब संकुचित करना। तो संकुचित करना यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर नौ है हमारा, सॉल्व करने की कोशिश करें। गति का जो संबंध स्पीडोमीटर से है, वायु दाब का वही प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। गति जो है वो स्पीडोमीटर से मापी जाती है, गति को स्पीडोमीटर से मापा जाता है। वैसे वायु दाब को कैसे मापा जाता है, तो वायु दाब को जो है वो बैरोमीटर से नापा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न हमारा, सॉल्व करने की कोशिश करें क्या राइट आंसर होने वाला है। देखो पत्तियां और क्लोरोफिल, ठीक, रक्त और प्रश्नवाचक चिन्ह, ठीक। क्या है, क्लोरोफिल के कारण जो है पत्तियों का रंग हरा होता है, क्लोरोफिल के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। उसी प्रकार हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन के कारण जो है वो रक्त का रंग जो है वो लाल होता है। पत्तियों के कारण क्या होता है? नहीं, क्लोरोफिल के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है और हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का रंग लाल होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम। प्रश्न नंबर ग्यारह है हमारा, सोल्व करने की कोशिश करें। चलिए देखते हैं। मधुमक्खी का जो संबंध भिनभिनाना के साथ में है वही मुर्गियों का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। क्या लॉजिक लगा है? मक्खियां जो है भिनभिनाहट की आवाज करती हैं, ठीक है। तो उसी प्रकार मुर्गियां किस तरह की आवाज करती हैं? तो मुर्गियां जो है वो कुटकुटाना। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर बारह है, सॉल्व करने की कोशिश करें। मृत्यु का जो संबंध दुर्घटना से है उसी प्रकार भूखमरी का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। क्या है? गंभीर, अगर गंभीर दुर्घटना हो जाए तो क्या हो जाएगा? मृत्यु हो सकती है, ठीक। गंभीर दुर्घटना होने पर मृत्यु हो सकती है। उसी प्रकार से यहाँ कौन सा ऑप्शन रखें कि वो भुखमरी के साथ में मैच कर जाए? दुखी नहीं, हर्ष नहीं, क्रोध नहीं, अनशन। और अनशन ज्यादा हो जाए तो भुखमरी हो सकती है। तो इससे भी क्या है, भुखमरी की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो ये जो है दोनों लॉजिक लगेगा, तो अनशन जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बताइए क्या है राइट आंसर। प्रश्न नंबर तेरह है हमारा, कीबोर्ड का जो संबंध टच पैड के साथ में है, माउस का वही प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। तो कौन सा राइट आंसर होगा हमारा? कीबोर्ड और टच पैड, ठीक है। जिस प्रकार से कीबोर्ड में टच पैड लगा होता है, कीबोर्ड में टच पैड लगा होता है और यह एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। उसी प्रकार माउस जो है, माउस में क्या लगा होता है? माउस में जो है वो जॉयस्टिक लगा होता है, जॉयस्टिक, ठीक है। माउस में जो है वो जॉयस्टिक लगा होता है, यह भी एक इनपुट डिवाइस है। तो कीबोर्ड का जो संबंध टच पैड के साथ में है वही माउस का जो है वो जॉयस्टिक के साथ में होने वाला है। प्रश्न नंबर चौदह देखते हैं। चलिए बताइए राइट आंसर कौन सा होगा, क्या होने वाला है बताइए, क्या लॉजिक है यहाँ पे? स्वस्थ आहार का जो संबंध थकान के साथ में है वही सतर्कता का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा, ठीक। तो क्या है कि अगर स्वस्थ आहार हम लेते हैं तो हमें थकान नहीं होगी, ठीक। स्वस्थ आहार हम लेंगे तो हमें थकान नहीं होगी। उसी प्रकार से अगर हम सतर्क रहेंगे, सतर्कता से रहेंगे या सतर्क, जैसे माना कि हम सतर्कता से गाड़ी चला रहे हैं तो कभी दुर्घटना होगी नहीं होगी। जब लापरवाही से चलाएंगे तभी दुर्घटना होगी। तो सतर्कता का संबंध किससे हुआ? दुर्घटना से। और आप सतर्क हैं तो दुर्घटना नहीं होगी, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह है हमारा, सॉल्व करने की कोशिश करें।
चलिए बताइए, बिस्तर का जो संबंध गद्दा के साथ में वही कुर्सी का प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होगा। बिस्तर, गद्दा, बिस्तर पर आराम करने के लिए गद्दा की आवश्यकता होती है, ठीक है। उसी प्रकार कुर्सी पर बैठने के लिए कुशन का प्रयोग किया जाता है, कुशन। उसी प्रकार कुर्सी पर बैठने के लिए जो है कुशन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर सोलह है हमारा, चलिए सॉल्व करके बताइए कौन सा राइट आंसर होने वाला है। देखो क्या क्या लॉजिक है यहाँ पर, डॉल्फिन का जो संबंध क्लिक के साथ में, सीआर का वही प्रश्नवाचक चिन्ह के साथ में होना चाहिए। क्या है, जिस प्रकार डॉल्फिन जो है वो क्लिक की आवाज करती है, डॉल्फिन क्लिक की आवाज करती है, उसी प्रकार सीआर जो है, सीआर जो है वो हुआना, हुआना की आवाज करता है। सीआर जो है वो इस तरह की आवाज करता है, हुआना की आवाज करता है, ठीक है। प्रश्न नंबर सत्रह है हमारा, चलिए देखते हैं और बताइए राइट आंसर कौन सा होने वाला है। क्या है यहाँ पे, जागृत और अनिद्रा, बैठना और प्रश्नवाचक चिन्ह, ठीक। क्या है, जागृत और अनिद्रा जो है वो दोनों एक दूसरे के समानार्थी हैं, जागृत और अनिद्रा। उसी प्रकार बैठना, बैठना का समानार्थी कौन, निष्क्रिय, स्थापित, नियमित नहीं, आसीन। बैठना और आसीन जो है दोनों समानार्थी हैं, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अठारह है हमारा दोस्तों, झुंड और भीड़, भीड़ और प्रश्नवाचक चिन्ह। क्या लॉजिक लगा यहाँ पे, भीड़ जब सब बहुत सारी इकट्ठी हो जाए तो उनके समूह को क्या कहते हैं, झुंड कहते हैं। ठीक, भीड़, बहुत सारी भीड़ इकट्ठी हो जाए तो उनके समूह को झुंड कहते हैं। उसी प्रकार से बहुत सारे मनुष्य इकट्ठे हो जाएं तो उनके समूह को जो है वो भीड़ कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा।